ढोढ़ी चाटना, ये चाटना, वो चाटना, ढोढ़ी चाटना, ये चाटना, वो चाटना। मैं अपने भाई से भी नहीं बोल सकती हूँ कि ढोढ़ी चा चटले बा, नहीं बोल सकते हैं हम। तो वैसे महिला को तो मैं सपोर्ट नहीं करूँगी, सॉरी इसके लिए, क्योंकि आप पूछ रहे हैं सवाल, वो शर्म से, शायद शर्म की वजह से आपको रिस्पेक्ट कर रहा है, महिला को रिस्पेक्ट कर रहे हैं, तो शायद वो आपके सामने नहीं गा सकते थे, इसलिए नहीं गाएँ। और आप उस पर चढ़ रही हैं तो पैसे भी उन्हीं के लग रहे हैं, पब्लिक तो दे नहीं रही है, मीडिया वाली तो दे नहीं रही है। तो हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि ऐसे आप लोग मत कीजिए, अगर अच्छाई नहीं चाहते हैं तो बुराई भी मत कीजिए किसी को। ना कुछ बोला, उनकी फैमिली को बोला, वो मीडिया आज कहाँ है? क्यों नहीं जाके हॉस्पिटल में लाइन लगा रही है उनके, उनको देखने के लिए कि देखिए पीके आर्यन जी हॉस्पिटल में है। कहाँ गई वो मीडिया? मैं पूछना चाहती हूँ कहाँ गई, जो कि आप लोग लाइन में लगा के कभी सिंगर को पीट रहे हैं, कभी सिंगर को रोड पे ला रहे हैं, कभी गलत तरीके से बोल रहे हैं, कभी पब है। आज के डेट में वो हॉस्पिटल में है, ज़िंदगी से, ज़िंदगी और मौत से लड़ रहे हैं, तो कौन, कहाँ गई मीडिया वो जो इस टेंशन में हो जाएंगे कि मेरी फैमिली को कहीं मेरा फैमिली ही कुछ ना कर ले, तो उससे बेटर है कि मैं ही मर जाऊं। यही इस यही डिप्रेशन में उन्होंने खाया है।
आज
जो पीके आर्यन जी हैं तो उनको उनको तो किया ही गया, लेकिन उनके साथ साथ में उनके घर वालों को भी बहुत ज़्यादा गलत सलत बोला गया, तो उनके घर वालों की क्या गलती है वो।
नमस्कार प्रणाम, मैं छोटू तबाही और आप देख रहे हैं Tabahi News Bhojpuri। और आज मैं ऐसे कलाकार के पास मौजूद हूं जो कि हमारे कैमरा पे और Tabahi News Bhojpuri में पहली बार आ रही हैं पल्लवी गिरी। दुअरा मजनुआ पिटाता, अंगना में गहना गुड़िया छांक छिटाता, जो कि पवन सिंह का बहुत ही लेटेस्ट गाना था और काफ़ी वो बवाल मचाया था। और एक अंकुश राजा जी का गाना आया था कि हमके दुल्हन बनाला ना तो दूसर लेके जाई। तो पल्लवी गिरी जी, सबसे पहले आपको Tabahi News Bhojpuri में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you. अभी तो सभी को प्रणाम मेरा और Tabahi News Bhojpuri को बहुत बहुत धन्यवाद जो कि अपनी कीमती समय लेकर मेरे पास आए पहली बार। <laughs> हम्म हम्म
आप एक महिला एक्ट्रेस हैं, महिलाओं का हम लोग सम्मान या फिर दुनिया सम्मान करती है। अ, अभी भोजपुरी में आए दिनों काफ़ी तेज़ी से विवाद हो रहा है, जैसे मैं पीके आर्यन देवरा ढोडी चटना बा गाना को तो सुनी होंगी, तो जो बोल है भोजपुरी का बोल ना जाने क्या क्या होते हैं।
हम्म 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 हम्म
आज वो राइटर ज़िंदगी और मौत के बीच में जूझ रहा है और शायद उन्होंने जहर खाया है।
हम्म।
क्यों खाया है और क्या मामला है?
देखिए, अगर किसी को भी ज़्यादा टॉर्चर करेंगे, किसी को भी ज़्यादा बोलेंगे, एक ही बात को बार बार बोलेंगे और उसके साथ साथ आप फैमिली को टॉर्चर करेंगे, तो वो डिप्रेशन में क्या करेगा? डिप्रेशन में ऑब्वियस सी बात है कि कोई भी सुसाइड करने का ही कोशिश करेगा। तो कहीं ना कहीं जो पीके आर्यन जी हैं तो उनको उनको तो किया ही गया, लेकिन उनके साथ साथ में उनके घर वालों को भी बहुत ज़्यादा गलत सलत बोला गया। तो उनके घर वालों की क्या गलती है? वो उनका वर्क है, उनका काम है सही गलत लिखना करना, वो कर रहे हैं, तो आप लोग उनको जाके बोलिए। कहीं ना कहीं वो अपने काम से दुखी नहीं थे, वो इस बात से दुखी दुखी थे कि मेरे घर वालों को इन्वॉल्व क्यों किया जा रहा है। तो इस चीज़ ये तो गलत है ना कि आप फैमिली को इन्वॉल्व कर रहे हैं because अगर मैं आपके पिताजी को जाके बोलूँ तो आप अपने काम से तो नहीं होंगे, लेकिन आप इस टेंशन में मर जाएँगे कि मेरी फैमिली मेरी फैमिली को बोला जा रहा है, क्यों बोला जा रहा है? तो इस टेंशन में हो जाएँगे कि मेरी फैमिली को कहीं मेरा फैमिली ही कुछ ना कर ले, तो उससे बेटर है कि मैं ही मर जाऊँ। यही इस यही डिप्रेशन में उन्होंने खाया है।
आज पीके आर्यन जी जिस कंडीशन में है, पटना के मैक्सो हॉस्पिटल में एडमिट हैं, तो आज जो कलाकार जैसे जो दलाल चाहे पत्रकार चाहे चटुकार उसने बोले शायद कम ही होगा, लेकिन आज उन्हें कोई मदद करने वाला नहीं है। राइटर का कितना पैसा मिलता है गाना लिखने का और कितना मेहनत लगता है और कितना उन्हें इज्जत सम्मान मिलता है आज के डेट में, वो आपसे बेहतर तो कोई नहीं जान सकता है।
नहीं, एक तो हमारे अब मैं क्या बोलूँ, हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री में वैसे ही देखा जाए तो ये फैक्ट है कि पेमेंट कम मिलता है और राइटर को सबसे ज़्यादा पैसा मिलना चाहिए because वो बहुत दिमाग लगाते हैं, हम शब्द क्या लिखें, गाना कैसे कर लिखें या स्टोरी कैसे लिखें, तो उन्हें पेमेंट वैसे भी कम मिलती है और बहुत मेहनत करते हैं और ऐसे आप लोग उनको परेशान करेंगे तो कोई क्या करेगा। अच्छा, सब राइटर ऐसे मरने लगे, आप लोग जैसे बोलते हैं कि ऐसे गाना लिख रहे हैं, वैसे गाना लिख रहे हैं, ठीक है वो लिख रहे हैं, आप मत गाइए, मत सुनिए, that's it, but ऐसे मत बोलिए। मेहनत मैं जानती हूँ कि मेहनत कितना होता है।
लेकिन पल्लवी जी मैं यहाँ पे रोकना चाहूँगा, आप मत सुनिए। पब्लिक जो है ना कहीं कहीं ब्लाइंड सपोर्टर होती है आप लोगों के लिए।
हम्म। हम्म हम्म।
जैसे पल्लवी गिरी को भी हमारे दर्शक देख रही है, अब आपको कितना प्यार करते नहीं करती है वो तो हमारे ऑडियंस बताएंगे, सब्सक्राइब और व्यू के माध्यम से ज़रूर बताएंगे।
हम्म हम्म। कमेंट करके बताएंगे।
लेकिन कलाकारों का ज़िंदगी एक फूल की तरह होती है, वो कब अर्श से फर्श पर और फर्श से कब अर्श पे आ जाएंगे, इसका अंदाज़ा हम और आप नहीं लगा सकते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल नहीं लगा सकते हैं।
क्यों?
कभी क्या हम्म, बिल्कुल, सब सारा खेल तो ऑडियंस पे ही जाता है ना कि हमें किसको अच्छा बोलना है, किसको बुरा बोलना है, तो कमेंट में ही पता चल जाता है।
क्योंकि आपके ऑडियंस है। लेकिन एक तीखे सवाल मैं अब करना चाहूँगा, शायद उसका आप जवाब देंगे या नहीं देंगे, क्योंकि आप महिला हैं, महिलाओं का मैं सम्मान करता हूँ। आपके ही महिला प्रजाति से जो लोग आते हैं, कुछ महिला पत्रकार भी हैं जो कि काफ़ी पीके आर्यन जी को टॉर्चर की हैं। जैसे महिला को जिस तरह से अंग प्रदर्शन, अंग का नाम नहीं लेना चाहिए, प्राइवेट पार्ट को, जिस तरह से महिला ने देवरा ढोड़ी चटना बा, अपने माँ का ढोड़ी चटा है कि नहीं, ये नहीं किया है, वो नहीं किया है, अब इसके बारे में आप क्या कहना चाहती हैं?
देखिए, मैं तो पहली बात कि मैं महिला हो या जेंट्स हो, मैं दोनों को सपोर्ट करती हूँ, क्योंकि किस तरीके से मेहनत करके वो आगे बढ़ते हैं अपनी लाइन में, चाहे कोई भी कोई भी लाइन हो, कोई भी वर्क हो, वो बहुत मेहनत से चलते हैं और उसमें बीच में कोई आके बोलता है ऐसे तो बहुत बुरा लगता है। आप जाके उससे पूछिए जिस जो जिसके अंदर चाहत है करने की और उसको नहीं मिलता है। तो वैसे तो मैं सबको सपोर्ट करती हूँ, लेकिन अ, मुझे भी बुरा लगा कि किसी को ऐसे टॉर्चर नहीं करना चाहिए कि कोई मर जाए। आज के डेट में वो हॉस्पिटल में है, ज़िंदगी से ज़िंदगी और मौत से लड़ रहे हैं, तो कौन कहाँ गई मीडिया वो जो जिन्होंने उनको इतना ना कुछ बोला, उनकी फैमिली को बोला, वो मीडिया आज कहाँ है? क्यों नहीं जाके हॉस्पिटल में लाइन लगा रही है उनके, उनको देखने के लिए कि देखिए पीके आर्यन जी हॉस्पिटल में है। कहाँ गई वो मीडिया? मैं पूछना चाहती हूँ कहाँ गई? जो कि आप लोग लाइन में लगा के कभी सिंगर को पीट रहे हैं, कभी सिंगर को रोड पे ला रहे हैं, कभी गलत तरीके से बोल रहे हैं, कभी पब्लिक से बुलवा रहे हैं, क्या है ये? क्या कहाँ गई वो मीडिया? जाके आप पूछिए ना कि पीके आर्यन जी कैसे कैसे नहीं है, क्या दो रुपया उनको दे रहा है कोई हॉस्पिटल में? नहीं दे रहा है। आज तो हॉस्पिटल में भी हैं, पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, और पैसे भी उन्हीं के लग रहे हैं, पब्लिक तो दे नहीं रही है, मीडिया वाली तो दे नहीं रही है।
हम्म।
तो हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि ऐसे आप लोग मत कीजिए, अगर अच्छाई नहीं चाहते हैं तो बुराई भी मत कीजिए किसी को, और जो गलती कर रहा है उसे जाके आप लोग कीजिए।
हम्म।
माँ बाप की गलती इसमें किसी की नहीं होती है।
हम्म।
बच्चा क्या कर रहा है, भविष्य क्या कर, करने वाला है, वो उसके ऊपर डिपेंड है। वो भी पढ़ा लिखा है, दिमाग वाला है। माँ बाप की रिस्पॉन्सिबिलिटी बस यही है कि वो पढ़ा लिखा दे और उसकी उसकी ज़िंदगी देखे कि वो कैसा है कैसा नहीं है। अब वो अपने लाइफ में क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है वो अपना अपना होता है।
देखिए पल्लवी गिरी जी काफ़ी गुस्से में, काफ़ी तनाव में भी है, जो कलाकार को बैठ जाए, जो राइटर को जिस तरह से टारगेट किया गया है, शायद बिहार में दूसरा सुशांत सिंह राजपूत आत्महत्या की तरह ये जो कांड होने वाला था, शायद ये लगता है हादसा टल जाएगा। लेकिन वैसे महिला पत्रकार के लिए, आप महिला हैं, क्योंकि मैं ज़्यादा नहीं बोल सकता, मैं बोलना भी नहीं चाहूँगा, लेकिन आप एक महिला हैं तो महिला के बारे में बखूबी आप जानती हैं।
देखिए, मैं जाके तो नहीं बोलूँगी ना कि आपने ये गाना क्यों लिखा।
कौन? हम्म।
हाँ, कुछ इंटरव्यू वाले आए थे तो मैंने उसमें बोला कि जो जो देवर भाभी, नहीं नहीं, मैं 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 आपकी सवालों का जवाब देती हूँ।
नहीं, वैसे महिला मैं जेंट्स का समझ लूँगा।
मैंने कहा कि देवर भाभी का जो रिश्ता है, जो मजाक है, वो पब्लिक में मत लाइए। मैंने बस इतना बोला, ये कोई बुरा नहीं मैंने बोला, बट इतना ही बोला कि आप लोग उसको पब्लिकली मत कीजिए। हाँ, लेकिन राइटर क्या लिख रहा है और क्या हम सुन रहे हैं, दोनों में डिफरेंट है। हम सुनते कुछ और है और गाना कुछ और रहता है। तो उस चीज़ को सोचिए और समझिए, तब जाके आप बोलिए। और रही बात महिला की, तो वैसे तो हम भी जाके आपसे नहीं कह सकते हैं कि जो भी हो, बर्ड में ढोड़ी चाटना, ये चाटना, वो चाटना। मैं अपने भाई से भी नहीं बोल सकती हूँ कि ढोड़ी चा चटले बा, नहीं बोल सकते हैं हम। हाँ, लेकिन कहीं बजेगा तो वो तो मैं सुन के निकल ही जाऊँगी। तो वैसे महिला को तो मैं सपोर्ट नहीं करूँगी, सॉरी इसके लिए, क्योंकि आप पूछ रहे हैं सवाल, वो शर्म से, शायद शर्म की वजह से आपको रिस्पेक्ट कर रहा है, महिला को रिस्पेक्ट कर रहे हैं, तो शायद वो आपके सामने नहीं गा सकते थे, इसलिए नहीं गाएं। और आप उस पर चढ़ रही हैं तो को, कोई भी, किसी को भी बुरा लग सकता है।
देखिए, एक महिला होने के नाते पल्लवी गिरी जी ने काफ़ी सारे स्वरों में बहुत बड़ी बात बोल दी है महिला पत्रकारों के प्रति। मैं तो ज़्यादा बोल नहीं सकता क्योंकि काफ़ी लोग बोले हैं कि महिलाओं को भी बोलता है Tabahi News वाला। एक महिला एक्ट्रेस होकर पल्लवी गिरी जी और जो कि घर से भी काफ़ी अच्छे हैं, फैमिली से भी काफ़ी अच्छे हैं, पढ़े लिखे भी हैं इंसान, आपसे हो सकता है कि ज़्यादा पढ़ी लिखी होंगी, लेकिन महिला होकर ढोड़ी चाटना, उनकी माँ को टारगेट करना, माँ का ढोड़ी फलना दुनिया क्या क्या ना जाने क्या, और महिला का सामान आपको कलाकार कर रहा है और उसकी माँ बहन को आप बेइज्जत कर रहे हैं, तो शायद आपको इससे सबक लेना चाहिए जो कि पल्लवी गिरी जी इस चीज़ को जवाब दे रही हैं।
और रही बात एक आपने कहा कलाकार ने रिस्पेक्ट किया, मैं मैं बता रही हूँ, कलाकार ने रिस्पेक्ट दिया, कलाकारों को कहीं रिस्पेक्ट नहीं है, सच बोलूँ तो कहीं रिस्पेक्ट नहीं है।
नहीं मैं वो
और जहाँ रिस्पेक्ट मिलती है ना, वो बहुत अंदर से खुशी उसको मिलती है कलाकार को। तो कलाकार को भी आप रिस्पेक्ट कीजिए ना, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो। बड़ा तो वैसे भी एक जैसे कि कोई भी ब्रांड हो गया, जा, ज़ारा हो गया, तो वो तो ऑलरेडी ब्रांड ब्रांड है, तो उसको तो सब लोग जानते हैं। बट जो छोटे ले छोटा जो ब्रांड है उसको भी आप लोग जाके लीजिए ना कपड़े, तो जो ऐसे ही कलाकार हैं, जो जो बड़े हैं वो वैसे ही फेमस हैं, लेकिन छोटे कलाकारों को भी आप
इंडस्ट्री को बर्बाद किए हैं जो पत्रकार लोग, उन्हें इंडस्ट्री से आउट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए?
हाँ, बिल्कुल करना चाहिए। वैसे कलाकारों को मैं बोलती हूँ कि दूर कर देना चाहिए। क्या फ़ायदा अगर कोई कलाकार मर ही जाए तो उस पत्रकार का लेकर क्या करेंगे हम?
बिल्कुल। तो चलिए, ये थे हमारे साथ में पल्लवी गिरी जी, और जाते जाते हमारे चैनल के बारे में आप क्या करना चाहेंगे?
ये तो वैसे ही Tabahi News Bhojpuri तबाही मचा के रखे रहते हैं और Tabahi News Bhojpuri वैसे ही तबाही मचा के रखे रहते हैं।
फिर से बोलिए, फिर से बोलिए।
और ये बहुत ही अच्छे पत्रकार हैं जो कि सबका सपोर्ट करते हैं। इवन मेरा भी सपोर्ट किए हैं ये <laughs> इस इंटरव्यू में दिखा होगा आपको। तो इनके चैनल को ढेर सारा प्यार दीजिए, ढेर सारा प्यार दीजिए जैसे मुझे आप प्यार देते हैं। Subscribe कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइएगा कि हमारा इंटरव्यू कैसा रहा।
तो चलिए, ये थे हमारे साथ में पल्लवी गिरी जी, जो कि काफ़ी इन्होंने बेबाक अंदाज में अपने सवाल को रखा और काफ़ी अच्छे से शालीनता से इन्होंने अपने बात को रखा। तो एक पल्लवी गिरी जो जी को भी सपोर्ट करें, ताकि पल्लवी जी गिरी को आज मैं पल्लवी जी को आज देख रहा हूँ भोजपुर इंडस्ट्री में, हो सकता है कल मैं हिंदी इंडस्ट्री में देखूँ, साउथ में देखूँ, तो मुझे ज़्यादा खुशी होगी, है ना। तो चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको पल्लवी।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
कैमरामैन राहुल के साथ मैं छोटू तबाही और आप देख रहे थे Tabahi News Bhojpuri. बहुत बहुत धन्यवाद।